भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे किस्ता सीसी और हिडिंगे के बीच में होने वाले आज के ECS Sweden T ten match के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा, सारे प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा दोस्तों, जिसको आपको अपनी टीम में लेना है और जिसको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करके जाना है, ठीक है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो दोस्तों तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मैं दे दिया हूँ, तो वहाँ से आप लोग डायरेक्ट आ सकते हो टेलीग्राम पर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको बहुत सारे अपडेट यहाँ पे मिल जाते हैं लाइनअप वगैरह के, ठीक है। और दोस्तों आपको मेरी फाइनल टीम अगर आप खेलना चाहते हो, ठीक है, तो फाइनल टीम भी मिल जाती है। बाकी वीडियो है बन रही है तो आप, मैं चाहता हूँ कि आप खुद का टीम बनाओ काफ़ी अच्छे से, ठीक है। बाकी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना ताकि आप लोग को सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आते रहे, ठीक है, सीखते रहो। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मैच के बारे में फटाफट से। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो मैच नंबर सत्रह खेला जाएगा इस स्वीडन टी टेन का KCC और HUD के बीच में, ठीक है। मैच स्टार्ट होगा दोस्तों ढाई बजे। वेदर की बात करें तो रेन के यहाँ पे चांस नहीं है। वेन्यू रहेगा दोस्तों मरसता क्रिकेट क्लब स्टॉकहोम का। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल पंद्रह मैच यहाँ पे खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट ने नौ मैच, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने छः मैच विन किया है। एवरेज स्कोर की बात करें तो सौ से एक सौ बीस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं टीम KCC के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों इनकी टीम से ओपन करेंगे मोहम्मद एहसान और दोस्तों हमजा इमरान, ठीक है। मोस्ट प्रॉब्ली ये दोनों ओपन करने चाहिए। मोहम्मद एहसान देख सकते हो दोस्तों अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, सत्ताईस, छब्बीस और इक्कीस not out का, तो बिल्कुल लेकर के चलना है इसको, ठीक है। हमजा इमरान दो ओवर की बॉलिंग करा रहा है दोस्तों, साथ ही ओपनिंग, ठीक है। फर्स्ट मैच में विकेटलेस रहा, उसके बाद दोस्तों एक विकेट और उसके बाद दो विकेट इसने लिया, ठीक है। स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग कराने आ जाता है और दोस्तों ये ओपन करेगा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, इवन सीवीसी का भी दावेदार रहने वाला है ये, ठीक है। उसके बाद दोस्तों शमसम खान है जो कि दोस्तों लास्ट के दो मैचेस में दो दो ओवर की बॉलिंग ये करा रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल लेकर के चल सकते हो दोस्तों इसको, बैटिंग से भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन ये करता है। सत्तावन रन फर्स्ट मैच में किया, सेकंड मैच में दोस्तों पंद्रह रन एक विकेट, उसके बाद दोस्तों जीरो रन दो विकेट। तो दोस्तों बैटिंग या बॉलिंग दोनों में से किसी एक से पॉइंट आपको दे करके जाएगा। उसके बाद दोस्तों मक्कूस बादर हैं, ड्रॉप करके चलना, बहुत कम चांसेस हैं इनके बैटिंग के, ठीक है। और दोस्तों बैटिंग आया तो लेकिन प्लेयर ठीक ठाक है, पच्चीस के एवरेज रन बनाए अभी तक है, ठीक है। और पार्ट टाइम में बॉलिंग भी करता है, तो देख लीजिएगा ऐसे प्लेयर्स ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। बहुत कम लोग ऐसे प्लेयर्स पर नज़र रखते हैं, तो बिल्कुल ऐसे प्लेयर्स को ग्रैंड लीग के लिए तो बिल्कुल लेकर के चलना, ठीक है। मोहम्मद आसिफ हैं, जो दो ओवर की बॉलिंग कराता है। दोस्तों मुझे टी टेन पूरे टी टेन के अंदर में सबसे बेस्ट बॉलर बोलोगे तो मोहम्मद आसिफ है। स्टम्प टू स्टम्प बॉलिंग कराता है दोस्तों, ठीक है, और काफ़ी शानदार विकेट लेता है। बैटिंग से भी बॉलिंग से भी किसी भी चीज़ से आपको इसको मौका दे के देखो सबसे अच्छा करता है, ठीक है। तो बिल्कुल Mohammad Asif captain vice captain इसको भी करके चल सकते हो आप लोग, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद वकार हैं, ड्रॉप करके चलना, इनको भी बहुत कम चांसेस मिलता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों इनको बॉलिंग किसी किसी मैच में मिल जाता है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए ड्रॉप करके चलो इसको, ठीक है। ग्रैंड लीग का पिक है मोहम्मद वकार, ठीक है। उसके बाद दोस्तों शाहिद नवाज़ हैं, ड्रॉप करके चल सकते हो इनको भी, क्योंकि इनको बैटिंग ना बॉलिंग किसी से भी चांस नहीं मिलने वाला। उसके बाद दोस्तों गजेल मेहदी हैं, ड्रॉप करके चलना, इनको भी चांस नहीं मिलेगा। हामिद अली हैं, ड्रॉप करके चल सकते हो दोस्तों। हालांकि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के नौ मैच में तेरह विकेट है, चौंतीस ओवर डाल के, और बैटिंग से भी चौबीस का एवरेज है इनका, तो बिल्कुल इनको ले तो सकते हो, लेकिन टीम मौका देगी तभी ये कुछ कर पाएगा, मौका नहीं देगी तो नहीं कर पाएगा। तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो किसी एक आध दो टीम में, ठीक है। बाकी दोस्तों मैं इनको अभी के लिए तो स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं कर सकता, ठीक है। इकराम उल हक हैं जो दो ओवर की बॉलिंग लास्ट मैच से करार हैं और एक एक विकेट इनको मिला तीन मैच में, देख सकते हो। प्लेयर ठीक ठाक हैं, डेथ में भी बॉलिंग कराने आ जाते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। अर्चित धूपर है दोस्तों, लास्ट मैच में दो ओवर किया, दो विकेट मिला। डोमेस्टिक टी टेन के अंदर एक मैच में एक विकेट दो ओवर डाल के था, ठीक है। बिल्कुल लेकर के चलना है इसको, खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग ये बिल्कुल कराएगा आपको। अभी के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो दोस्तों मोहम्मद एहसान है, हमजा इमरान है, सैमसम खान है, और दोस्तों यहाँ नीचे से मोहम्मद आसिफ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। और दोस्तों मोहम्मद वकार जैसे प्लेयर ग्रैंड लीग के लिए हैं, स्मॉल लीग में तो इनको मैं सजेस्ट करूंगा भी नहीं, ठीक है। नीचे से दोस्तों इकराम उल हक और अर्चित ऊपर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। इनको ट्राई कर सकते हो टीम्स में। बाकी दोस्तों बेंच के प्लेयर्स यहाँ पे देख सकते हो, कोई भी खेले तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, आप भी इनके रिकॉर्ड अच्छे से देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपको मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात करें स्टार्टिंग के ओवर्स की तो हमजा इमरान स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हैं मोहम्मद आसिफ के साथ, ठीक है। डेथ ओवर्स में दोस्तों अर्चित धूपर और इकराम उल हक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे आपको। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं टीम HUD मतलब हुडेंगे के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों इनकी टीम से ओपन करेंगे इमाल जुअक और उनके साथ दोस्तों तारिक जुअक ओपन करने के लिए आते हैं, ठीक है। इमाल जुअक एक बेहतरीन प्लेयर है, आपके लिए दोस्तों ये हर मैच में पॉइंट दे सकता है, ठीक है। विकेट कीपिंग भी करा रहा है इस सीज़न, तो बिल्कुल आप इसको लेकर के चलना, विकेट कीपिंग से पॉइंट देगा और रन्स भी आपके लिए कर सकता है। तो इमाल जुअक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। उसके बाद दोस्तों तारिक जुअक दो ओवर की बॉलिंग ये फिक्स करा रहा है हर मैच में, विकेट भी इसको मिले फर्स्ट मैच में पंद्रह रन दो विकेट दो ओवर डाल के। उसके बाद दोस्तों सैंतीस not out plus एक विकेट दो ओवर डाल के, तो बिल्कुल इसको लेकर के चलो, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों सईद अहमद बेहतरीन हिटर प्लेयर है दोस्तों, ठीक है। हालांकि टी टेन के अंदर में एवरेज पिछले ईयर कम था, लेकिन इस बार दोस्तों फर्स्ट मैच में देखो अड़तालीस रन एक विकेट दो ओवर डाल के, उसके बाद दोस्तों पैंतीस रन प्लस जीरो विकेट दो ओवर डाल के, तो दो ओवर की बॉलिंग इंपॉर्टेंट, ठीक है, बिल्कुल लेकर के चलो। इवन कैप्टन वाइस कैप्टन इसको भी करके चल सकते हो आप लोग, ठीक है, रोटेट करना कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सामीउल्लाह रहमानी दो ओवर की बॉलिंग ये भी करा रहा है ये तो, लेकिन हार्ड हिटर बैट्समैन मैं आपको बता दूँ दोस्तों, फर्स्ट मैच में उनता उनतालीस रन जीरो विकेट एक ओवर डाल के, सेकंड मैच में तेरह रन not out plus दो विकेट दो ओवर डाल के, ठीक है। तो काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस बिल्कुल लेकर के चलना, दो ओवर की बॉलिंग साथ ही बैटिंग, ठीक है। ओमरान जजाई है दोस्तों, इनकी अगर बैटिंग आएगी तो ये भी काफ़ी अच्छा बैटिंग कर सकता है दोस्तों। फर्स्ट मैच में पाँच रन किया दोस्तों, लेकिन टी टेन में छब्बीस का एवरेज है, इसका ये चीज़ आप ध्यान देना। और पार्ट टाइम ये बॉलर भी है, किसी भी मैच में बॉलिंग बैटिंग करा सकता है, तो ऐसे प्लेयर्स ग्रैंड लीग में बिल्कुल रख सकते हो आप लोग, ठीक है। राशिद खान जैसे प्लेयर्स को ड्रॉप करके चलो आप लोग, ठीक है, इनके बहुत कम चांसेस हैं बैटिंग के और पॉइंट्स नहीं दे सकते आपको, ठीक है। नासिर इकबाल दो ओवर की बॉलिंग करेगा, इंपॉर्टेंट ये प्लेयर हो जाता है आपके लिए, ठीक है। फर्स्ट मैच में एक विकेट दो ओवर डाल के, उसके बाद दोस्तों दो विकेट दो ओवर डाल के, तो बिल्कुल इसको लेकर के चलना आपको, ठीक है। तीन विकेट अभी तक ले लिया है ये। और फाहर मोहम्मद है, दो ओवर की बॉलिंग ये भी कराएगा, खेलेगा तो डेथ में बॉलिंग कराने आएगा, इतना याद रखना, ठीक है। ये दो ओवर की बॉलिंग फर्स्ट मैच कराया, दो विकेट लिया, उसके बाद दोस्तों एक विकेट लिया दो ओवर डाल के, ठीक है। तो दोस्तों इसने अभी दो मैच खेले, तीन विकेट ले चुका है। वकील जलाली हैं फर्स्ट मैच में दोस्तों जीरो विकेट रहा, एक ओवर मिला था इनको, और दोस्तों उस एक ओवर में बहुत रन खाए थे इसने, इसीलिए इसको बॉलिंग नहीं दिया गया, ठीक है। उस सेकंड मैच से दोस्तों बॉलिंग ही नहीं दिया गया, लेकिन दोस्तों बॉलिंग करता है ये, ठीक ठाक रिकॉर्ड भी है इसका, बिल्कुल लेकर के चल सकते हो ग्रैंड लीग की टीम के लिए, तो खास इसको सजेस्ट करूंगा। हालांकि स्मॉल लीग में ड्रॉप करना चाहो तो आप ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ दोस्तों आपको, तो इमाल जुअक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर, ठीक है, तारिक जुअक इंपॉर्टेंट, साइद अहमद इंपॉर्टेंट, सामीउल्लाह इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिल्कुल लेकर के चलना, ठीक है। नीचे से दोस्तों आप नासिर इकबाल को लेना, फरहाद मोमन को ले सकते हो और वकील जलाली को ग्रैंड लीग में लेना, ठीक है। बाकी दोस्तों बेंच में भी प्लेयर्स हैं इनके, इनके भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो, कोई भी खेले तो मैं आपको टेलीग्राम पे इनके बारे में अपडेट दे दूंगा, कोई भी खेलेगा तो मैं आपके आपको बता दूंगा पिक करना है या नहीं, ठीक है। तो रिकॉर्ड तो आप लोग भी देख लीजिए। यहाँ पे स्टार्टिंग के ओवर की बात करें तो सईद अहमद और नासिर इकबाल करते दिखेंगे। डेथ के ओवर्स में दोस्तों सईद अहमद, फरहाद मोहम्मद बॉलिंग करते दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से तो इमाल जुआ की मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, नीचे के चारों प्लेयर्स मुझे उतने इंपॉर्टेंट नहीं लगते, ठीक है। मेहदी खेलेंगे लेकिन बैटिंग बहुत डाउन है और अब बैटिंग आने के चांस भी कम है, ठीक है। तो इमाल जुआ पिक कर रहा हूँ मैं यहाँ से। बैटिंग सेक्शन में मोहम्मद एहसान है, सैमसंग खान है दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्लेयर बिल्कुल लेकर के चलना, ठीक है। बा, बादर को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए तो मैं इनको ट्राई नहीं करूँगा, ठीक है। बाकी दोस्तों उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे नहीं है, तो आ जाते हैं सीधा ऑलराउंडर सेक्शन में। हमजा इमरान इंपॉर्टेंट, ठीक है, मेरी टीम में बिल्कुल रहने वाला है, ठीक है। मोहम्मद वकार जैसे प्लेयर्स ग्रैंड लीग में लेकर के चल सकते हो, ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है, डिफरेंशियल हो सकता है, ठीक है, इसको लेकर के चलना, लेकिन इनको बॉलिंग भी उतना अच्छा खासा नहीं मिलता है और दोस्तों ये इतना विकेट टेकर बॉलर नहीं है, ठीक है। एस रहमानी, एम आसिफ दोनों इंपॉर्टेंट, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चलो। अर्चित धूपर दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, खेलेगा तो बिल्कुल लेकर के चलना। नासिर इकबाल भी यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बिल्कुल अपनी टीम में होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे दोपहर को अभी वेट किया हूँ दोस्तों, दोपहर को आप याद रखना, ठीक है, खेलेगा तो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं लूँ एस अहमद को, आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर दोस्तों, और यहाँ से टी जुआक को अपनी टीम में लेकर के चला हूँ दोस्तों मैं। अब आ जाता हूँ सीधा बॉलिंग सेक्शन में। तो दोस्तों बॉलिंग सेक्शन के लिए एफ मोमन इंपॉर्टेंट है, डेथ में बॉलिंग कराने आएगा। अब दोस्तों आपके पास ऑप्शन है कि आई उल हक को लो, ठीक है, आई उल हक को ले सकते हो, या फिर दोस्तों आप यहाँ से धूपर को ले लो, ठीक है। तो दोस्तों आपको डिसाइड तभी करना है जब जब किसी की टीम बॉलिंग बैटिंग करे पहले, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट जब टॉस होता है उसके बाद भी डिसाइड किया जाता है प्लेयर्स को लेने के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए मैं आई उल हक को अपनी टीम में लिया हूँ। तो दोस्तों ये मेरी डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ दोस्तों, मोहम्मद आसिफ हैं, हमजा इमरान है दोस्तों, ठीक है, एस अहमद यहाँ से हैं, टी जुअक हैं और एस रहमानी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे सैमसंग खान भी हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो दोस्तों इनमें बहुत सारे ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के आपके लिए, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम और फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना। ग्रैंड लीग वाले इनमें से रोटेट कर सकते हो छः में, ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टन। बाकी दोस्तों स्मॉल लीग के लिए मैं टेलीग्राम पे दूंगा, अगर आप मेरे साथ जाना चाहते हो तो बिल्कुल जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद थोड़ा सा दिमाग लगाओ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों।